एशिया के बाजारों में बेस मेटल्स की कीमतों में जोरदार उछाल है। सिर्फ Aluminium में पांच परसेंट की तेजी देखी जा रही है। वहीं Copper, Zinc, Nickel समेत दूसरे मेटल्स भी चमक रहे हैं। तो इस खबर पर अब डिटेल्स लेते हैं मनीषा गुप्ता से। तो मनीषा जी बताएं, आ, मेटल्स की जो ये चमक है इसका राज क्या है?
जोरदार तेजी मेटल्स में अब भी जारी है। अगर आप पिछले चार हफ्ते उठाकर देख लें तो मेटल्स ने आपको हर हफ्ते यहाँ पर एक Positive रिटर्न दिया है और इस हफ्ते की शुरुआत तो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ हुई है। करीबन एक से दो परसेंट की बढ़त यहाँ पर अक्रॉस बोर्ड मेटल्स में है और जहाँ तक Aluminium की बात है, पाँच परसेंट की तेज़ी के साथ यहाँ पर बाजार ने शुरुआत की। वीकेंड पे जो यूएस और यूके की तरफ से स्टेटमेंट्स आई कि अब वो रशियन मेटल्स की डिलीवरी अपने एक्सचेंजेस पर नहीं होने देंगे और रशियन मेटल्स का इंपोर्ट भी बैन कर दिया गया है, उसका सीधा असर हमने यहाँ पर प्राइसेस में आता हुआ देखा। तो Copper और Nickel में तो करीबन एक से डेढ़ परसेंट की तेज़ी है, Zinc में करीबन सवा दो परसेंट की बढ़त है, लेकिन Aluminium में पाँच परसेंट की तेज़ी के साथ यहाँ पर कारोबार शुरू हुआ। अगर आप एलएमई वेयर हाउसेस को देखें तो Aluminium इक्यानवे परसेंट जो Aluminium वेयर हाउसेस में है वो रशिया की तरफ से आया है, साठ परसेंट जो Copper है वो भी रशियन ओरिजिन का है और करीबन पैंतीस छत्तीस परसेंट जो Nickel पड़ा है एलएमई वेयर हाउसेस पे उसका ओरिजिन भी यहाँ पर रशिया है। तो क्लियरली अगर रशिया यहाँ पर बाजार से हट जाता है तो आप शायद यहाँ पर इन्वेंट्रीज में गिरावट आता हुआ देख सकते हैं, जो बाजार ने एज अ सेंटिमेंट यहाँ पर प्राइस इन भी कर लिया है। Aluminium को लेकर आउट परफॉर्मेंस की वजह ये भी है क्योंकि जापान जो पिछले क्वार्टर करीबन नब्बे डॉलर का प्रीमियम दे रहा था Aluminium इंपोर्ट करने के लिए, इस क्वार्टर के लिए उन्होंने वो प्रीमियम साठ परसेंट से बढ़ा दिया है, यानी कि एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचास डॉलर पर टन का प्रीमियम वो Aluminium खरीदने के लिए देंगे, क्योंकि एशिया में टाइटनेस है सप्लाईज को लेकर और मांग यहाँ पर बेहतरीन हुई है, इकोनॉमिक डेटा अच्छा आया है, चांद की चाइना की डिमांड बढ़ी है, जियोपॉलिटिकल टेंशन हैं, तो काफ़ी सारे रीजंस हैं जिनका सीधा फायदा हमने यहाँ पर मेटल्स में आता हुआ देखा। अब आज का दिन तो तेज़ी का है ही, लेकिन बाजार को लगता है कि यहाँ से भी Aluminium के प्राइसेस आउट परफॉर्मेंस और भी दिखा सकते हैं और खरीदारी की राय इन स्तरों से भी मेटल्स में बाकी है।
शुक्रिया मनीषा जी इस पूरी जानकारी के लिए। वहीं मानसून के मोर्चे पर अच्छी खबर है। आईएमडी ने कहा है कि इस साल सामान्य से बेहतर मानसून रहेगा। साथ ही आईएमडी ने बताया कि उत्तर पूर्व राज्यों में इस बार बारिश कम हो सकती है। इनमें उड़ीसा, झारखंड और छत्तीसगढ़ जैसे राज्य शामिल हैं।
2020-24 southwest monsoon seasonal, that means June to September, rainfall over the country as a whole is most likely to be above normal and higher. Above normal and higher. And quantitatively, it is around likely to be about 106% of long period average. The long period average is more than 104 to 110 percentage. And this, uh, as you all know, that the long period average total annual rainfall is average about 87 centimeter.
अरविंद केजरीवाल को अभी जेल में ही रहना होगा। आज सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें कोई राहत नहीं दी है। हालाँकि केजरीवाल की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को नोटिस भेजा है। ईडी को 24 अप्रैल तक जवाब देना है। इसके बाद इस पर कोर्ट सुनवाई करेगा। केजरीवाल की तरफ से वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने गिरफ्तारी को गैर कानूनी घोषित करने की याचिका दायर की है। सिंघवी ने अदालत से इस पर तुरंत सुनवाई की मांग भी की है, लेकिन कोर्ट ने कहा कि ईडी का जवाब आने तक इंतजार करें। इधर राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल की हिरासत 23 अप्रैल तक बढ़ा दी है। केजरीवाल की न्यायिक हिरासत की अवधि आज खत्म हो रही थी।